देखिए, पहली बात कि मैं आ, मैं हेमंत जी ने जो कहा है वो अपना अनुभव है और उनके अनुभव पर मैं सवाल नहीं उठाता हूँ और वो आ, मेरे मार्गदर्शक रहे हैं, गुरु रहे हैं, तो स्वाभाविक सी बात है मैं उस पर कोई सवाल नहीं करता हूँ।
हम्म।
मैं सिर्फ अपनी बात कहता हूँ जो मैंने देखा है।
हम्म।
निश्चित रूप से मैं उनकी इस बात से मुतमईन हूँ कि कहीं ना कहीं जो लाभार्थी वाला वर्ग है वो एक वोट बैंक में तब्दील होता है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं, और वो एक ठीक ठाक वोट बैंक बनाता है। लेकिन उसका जो आधार सोचा जा रहा है कि वो जितना बड़ा वर्ग है उतना बड़ा वर्ग वो नहीं है, उसमें माइंड अप्लाई करने वाले भी लोग हैं, और जो माइंड अप्लाई करने वाले लोग हैं उनकी संख्या साठ फीसदी है, और जो माइंड अप्लाई करने वाले नहीं है उनकी संख्या चालीस फीसदी है। तो जो साठ फीसदी है वो ये सोचता है ये कोई एहसान नहीं है, क्योंकि यह सरकार की जिम्मेदारी है और सरकार अपनी जेब से एक चवन्नी नहीं देती है, सरकार हमारी जेब से निकालती है और हमारी जेब से देती है।
हम्म।
तो पहले तो एक चीज ये क्लियर कर लीजिए कि इस चीज को लेकर के कोई वो नहीं है, नंबर एक। नंबर दो स्थिति ये है कि नरेंद्र मोदी के भाषणों को लेकर के जो एक ये सोचा जाता है, कहा जाता है कि वो जादू हो जाएगा, ऐसी कोई स्थिति नहीं, वो वक्त चला गया। आज उन्हें जुमलेबाज और झूठा कहा जाता है और इस बात को गांव-गांव में समझा जा सकता है। आप पंजाब से लेकर के उत्तर प्रदेश तक तमाम जगह पर इस पर चर्चा कर सकते हैं। लोगों ने देख लिया है कोविड के दौरान जो मरे हैं, जो पैदल चले हैं, वो वही मजदूर, वही प्रवासी थे जो झेल रहे हैं, जिन्हें बताया जाता है कि वो बड़ा लाभार्थी वर्ग है और बड़ा फायदा दे देगा।
हम्म।
वो अपने मरे लोगों को भूल जाएगा, परिवार के लोगों को तड़पता हुआ यदि भूल जाएगा, बगैर ऑक्सीजन के और उसके बगैर जलाने के लिए, आपको याद होगा जलाने के लिए 18-18 घंटे की लाइन लग रही थी और अंततः लोगों ने गंगा में जिन मतलब सौ बहाए हैं और उसको कैसे इनकार किया गया वो आपके सामने है।
बिल्कुल।
फिर मैं कहता हूं कि तमाम लोग ऐसे भी हैं जो लाभ से लाभ को लाभ की तरह से देखते हैं, लेकिन बहुतायत इसकी है जो इसे अपनी मजबूरी मानते हैं, आपदा मानते हैं, भिखारी बन के खड़े होकर के पांच किलो अनाज लेना उन्हीं को अच्छा लगता है जो इतने मजबूर हैं कि अब उनके पास कोई चारा नहीं। लेकिन जहां किसी व्यक्ति को इतनी मजबूरी में लेना पड़ रहा है तो वो अपने आप को थोड़ा भी यदि अपने आप को सम्मानजनक पाता है तो वो उस जगह वो अपने आप को जिल्लत महसूस करता है, वो महसूस करता है कि हमारे लिए इससे बुरी स्थिति क्या होगी कि हम भिखारी की तरीके से लाइन में खड़े हैं पांच किलो अनाज के लिए, जो हमारे एक वक्त का भी घर का खाना बनाने में पर्याप्त नहीं है।
हम्म।
तो इन सब स्थितियों में आप समझ लीजिए कि यदि कहें कि आपने बहुत अच्छा काम कर दिया है, कर दिया, और हर कोई जानता है कि आपने ये चुनावी आ, समय तक के लिए किया है, और सरकार की भी जो डेडलाइन है वो इकतीस मार्च है, तो इससे आप समझ सकते हैं।
ठीक है। मार्च तक लिखा हुआ
हाँ, तो इसका मतलब है मार्च तक है और 10 मार्च को रिजल्ट आना है, मतलब वो सिर्फ चुनावी वक्त तक के लिए। और सबको ही जानता है पेट्रोल डीजल के दाम जो है वो चुनाव के वक्त तक ही आ, कम किए गए हैं, इसके बाद में फिर वैसे ही बढ़ जाने हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
वापस राष्ट्रपात का टैक्स जो है लगना शुरू हो जाएगा।
और और इसके अलावा गैस सिलेंडर के भी दाम बढ़ जाने हैं, महंगाई से हर कोई जूझ रहा है।
हम्म।
इसके बाद में आप एक और चीज समझ लीजिए कि अभी तो ये कहते हैं चुनाव के दौरान तो बढ़ा घटा देते हैं, लेकिन उसके बाद कहते हैं नहीं ये तो मार्केट तय करती है।
ठीक है। हम्म।
जब मार्केट तय करती है तो चुनाव के दौरान कैसे तय हो जाते हैं, कम हो जाते हैं?
<laughs>
आप समझ सकते हैं कि ये जुमले अब धीरे धीरे जाहिल भी समझने लगे हैं, वो भी जानने लगे हैं कि आप सिर्फ हमें चुनाव के लिए बेचने आते हो, तो फिर वो चुनाव के हिसाब से ही आपको भी इस्तेमाल करते हैं।
ठीक है।
कहा हाँ, आके बोले हाँ भैया बड़ा अच्छा लग रहा है, आपका अनाज मिल रहा है, ये मिल रहा है, मौज हो रही है, और क्या चाहिए। आपसे वो फायदा लेते हैं और बाद में उन्हें वोट जहां देना है वहीं देते हैं और वही होने वाला है।
हम्म।
और मुझे उसका नतीजा जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मैं मुझे उसका नतीजा यही दिखाई देता है। आज पांचवें चरण के चुनाव में निश्चित रूप से यदि आपको याद हो तो आपके ही चैनल पे मैंने कहा था कि चौथे फेज तक ये हारते हुए दिखाई दिए थे, लेकिन जो चौथे फेज की स्थिति थी, चौथा और पांचवा फेज, इसमें मैंने खुद कहा था कि इसमें थोड़ा सा बीजेपी ठीक रहेगी, लेकिन इसके बाद फिर डाउन हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो फर्स्ट सेकंड थर्ड में ये बुरी स्थिति में थे, फोर्थ और फिफ्थ में थोड़ा सा सुधरे थे क्योंकि वहां बुंदेलखंड का लाभ मिला था। यहाँ उत्तर प्रदेश के सबसे गरीब और सबसे बुरी हालत वाले जिले कौन से, जो आठ जिले हैं उनमें से आप समझिए चार जिले तो इसी मंडल में, तो आप समझ सकते हैं कि बहराइच, गोंडा, श्रावस्ती, बलरामपुर, ये सारे बुरे स्थिति वाले यहीं पर हैं।
हम्म।
तो आप इसको क्यों नहीं समझ रहे?
हम्म ठीक है।
तो जो ये भूखमरी वाले ज़िले हैं वो तो आपके पास है और अभी आने वाले में चार और हैं।
और ज्यादा है बिल्कुल।
तो आप ये समझिए, और बुंदेलखंड की स्थिति आपने देखी ली है, तो उस स्थिति में आपको सिर्फ़ इतना ही लाभ मिल रहा है, इसके बाद में फिर वही स्थिति आनी है। तो यदि आप बताइए सात चरणों में दो चरण पे वो भी यहाँ जीत नहीं रहे हैं, यहाँ पे बराबरी की स्थिति में आते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप ये देखिए ना कि तीन में आप पहले हारे और पीछे आने वाले में भी आप जो हारते दिखते हैं, तो ऐसी स्थिति में यदि दो में आप कुछ इंक्रीज भी करते हैं तो भी आप हारे हुए हैं।
हम्म। कितनी?
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha.